नमस्कार दोस्तों, मैं आशा करती हूँ आप सब अच्छे स्वास्थे में हैं आज मैं आप लगोगो गौत्म बुद्ध के ही एक और नई कहानी सुनाने वाली हूँ तो आईए शुरू करते हैं एक बार भगवान बुद्ध जेत्वन विहार में रह रहे थे फिक्षू चक्षूपाल भगवान से मिलने के लिए आये थे उनके आगमन के साथ उनकी दिन चरिया व्यवहार और गुनों की चर्चा भी हुई फिक्षू चक्षूपाल अंधे थे एक दिन विहार के कुछ भिक्षुओं ने कुछ मरे हुए कीडों को चक्षुपाल की कुतिल के बाहर पाया और उन्होंने चक्षुपाल की निंदा करनी शुरूakर दी कि उन्होंने इन जीवित प्रानियों की हत्या की भगवान बुध ने निंदा कर रहे उन भिक्षूों को बुलाया और पूछा कि क्या तुमने भिक्षू को कीडे मारते हुए देखा है उन्होंने उत्तर दिया नहीं इस पर भगवान बुद्ध ने उन सादकों से कहा कि जैसे तुमने उन्हें कीडों को मारते हुए नहीं देखा वैसे ही चक्षुपाल ने भी उन्हें मरते हुए नहीं देखा और उन्होंने कीडों को जान बूच कर नहीं मारा है इसलिए उनकी भदसरना करना उचित नहीं है फिक्षूओं ने इसके बाद पुछा कि चक्षुपाल अंधे क्यों है उन्होंने इस जनम में अथवा पिछले जनम में क्या पाप किये फगवान बुध ने चक्षुपाल के बारे में कहा कि वे पूर्फ जनम में एक चिक्षक थे एक अंधी स्त्री ने उनसे वादा किया था कि यदि वे उसकी आखे ठीक कर देंगे तो वह और उसका परिवार उनके दास बन जाएंगे पर उसने दासी बनने के भैसे यह मानने से इंकार कर दिया जिकित्सक को तो पता था कि उस्त्री की आखे ठीक हो गई है वह झूट बोल रही है उसे सबक सिखाने के लिए या बदला लेने के लिए चक्षुपाल ने दूसरी दवा दी उस दवा से महिला फिर अंधी हो गई वो कितना ही रोई पीटी लेकिन चक्षुपाल जड़ा भी नहीं पसीजा इस पाप के फल स्वरूप अगले जनम में चिकित्सक को अंधा बनना पड़ा इसलिए हमें कभी किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए और करने से पहले ये सोच लेना चाहिए कि जो आज हम किसी और के साथ कर रहे हैं वो कल हमारे साथ भी हो सकता है उमीदे आप लोगों को कहानी पसंद आई हो धन्यवाद